आज हम पढ़ेंगे पाठ दो, व्यापार से साम्राज्य तक, कंपनी की सत्ता स्थापित होती है। इससे क्या समझ में आया आपका कि पहले वो जो आए थे, अंग्रेज़ की बात की जा रही है, अंग्रेज़ों की, इंग्लैंड से वो हमारे यहाँ भारत में आए तो व्यापार करने के लिए थे, लेकिन धीरे धीरे वो यहाँ के साम्राज्य उन्होंने स्थापित कर लिया, पूरे भारत को कब्जा करके गुलाम बना लिया, ठीक है। तो इसमें प्रश्न है, यूरोपीय व्यापारिक कंपनियाँ भारत की तरफ़ क्यों आकर्षित हो रही थी, क्यों आना चाह रहे थे व्यापार करने के लिए यूरोपीय जो देश थे? क्योंकि भारत के कपास, रेशम, काली मिर्च, लौंग, इलायची, दालचीनी आदि की यूरोपीय देशों में ज़बरदस्त मांग थी बच्चों। वहाँ के लोग बहुत ज़्यादा पसंद करते थे इन चीज़ों को, जो हमारे यहाँ बहुत होती थी। यहाँ से सस्ते में इन्हें खरीद कर यूरोपीय बाज़ार में महंगे दामों में इन वस्तुओं को बेचा जाता था, जिससे इन व्यापारियों को दोहरा लाभ होता था, ठीक है। इसलिए वे भारत की ओर आकर्षित हो रहे थे। यहाँ से सस्ते में खरीदते थे और अपने देश ले जाके महंगे में बेचते थे। बंगाल के नवाबों और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच किन बातों पर बातों पर विवाद था? ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी बच्चों, ये व्यापार करने के लिए सोलह सौ ईस्वी में भारत आई थी। इंग्लैंड की थी ये कंपनी, ईस्ट इंडिया कंपनी, अंग्रेज़ों की, है ना। तो ये सबसे पहले अंग्रेज़ जो आए, कोलकाता वाले, बंगाल वाले हिस्से में आए, तो वहाँ के नवाबों और इनके बीच में विवाद हो गया। किन बातों पर हुआ देखो, ये विवाद कई वर्षों तक चलता रहा। पहला तो था, नवाबों ने कंपनी को चुंगी कर देने से मना कर दिया था। ये चाहते थे कि जब इनकी शक्ति बढ़ने लगी ईस्ट इंडिया कंपनी की, तो ये जो नवाब होते थे राजा, उनसे ज़बरदस्ती चुंगी कर वसूल करना चाह रहे थे, कर मांग रहे थे, लेकिन उन्होंने इसको देने से मना कर दिया। नवाबों ने कंपनी को सिक्का ढालने और किलेबंदी से रोक दिया था। सिक्केबंदी नहीं, किलेबंदी नहीं कर सकते हो अपने जहाँ पे आप रहते हो, चारों ओर से किला नहीं बना सकते हो, सिक्का नहीं डाल सकते हो, ये शर्त रखी थी नवाबों ने, इसलिए विवाद हो रहा था। नवाबों ने कंपनी पर कर न चुकाने तथा अपमानजनक पत्र लिखने का भी आरोप लगाया। तो इन बातों पर नवाबों और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में क्या था, विवाद था। मुगल वंश का अंतिम शक्तिशाली शासक कौन था? देखो बच्चों, छोटी क्लासों में आपने पढ़ा था कि मुगल वंश की शुरुआत तो बाबर से हुई थी। बहु आज सो मैंने बताया था ना, ब से बाबर, ह से हुमायूं, औ से अकबर, जौ से जहांगीर, सौ से शाहजहां, औ से औरंगजेब। तो मुगल वंश का अंतिम शक्तिशाली शासक औरंगजेब था। भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना सोलह सौ ईस्वी में हुई थी। और जो भारत के पश्चिमी तट पर वास्को द गामा कब पहुंचा, इसी को वास्को डी गामा हम कहते हैं, ये पहुंचा था बच्चों चौदह सौ अठानवे ईस्वी में, ठीक है। और वास्को द गामा कहाँ का निवासी था? ये था पुर्तगाल का।
यूरोप के कौन कौन से देश भारत में व्यापार करने आए? आपको पता है यूरोप के छोटे छोटे से देश हैं, लेकिन ये प्राचीन समय से ही बहुत शक्तिशाली रहे हैं, बहुत बुद्धिमान रहे हैं। पूरे विश्व के देशों को जितने भी विकास हुए, जितनी भी उन्नतियाँ हुई, औद्योगिकरण सबसे पहले इंग्लैंड में हुआ, वो सारे यूरोप के देश थे बच्चों छोटे छोटे से देश। और ये यहाँ से हमारे यहाँ व्यापार करने के लिए कौन कौन से देश आए थे? देखो, इंग्लैंड आया था, पुर्तगाली यहाँ आए थे, फ्रांस से फ्रांसीसी आए थे और डच आए थे। भारत में किन वस्तुओं की विदेशों में मांग थी? किस चीज़ के लिए आ रहे थे व्यापार करने? हमारे यहाँ की कौन सी चीज़ थी जो विदेशों में बहुत अधिक मांग थी? वो था बच्चों पहला तो बारीक सूती कपड़ा, बहुत अच्छा सूती कपड़ा हमारे यहाँ होता था, रेशमी कपड़ा होता था, काली मिर्च है, लौंग है, इलायची है, दालचीनी है, ये हमारे यहाँ बहुतायत से होता था और विदेशों में इनकी बहुत अधिक मांग थी। प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में हुआ था। अठारह सौ सत्तावन में आपको पता है प्रथम स्वतंत्रता संग्राम हुआ था ना बच्चों, उससे ठीक सौ साल पहले, ऐसे आप इसको याद कर सकते हो, सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी का युद्ध हुआ और अठारह सौ सत्तावन में प्रथम स्वतंत्रता संग्राम हुआ। अब ये प्लासी का युद्ध किस किस के बीच हुआ देखो, बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला, जो बंगाल का नवाब था उसका नाम था सिराजुद्दौला, और अंग्रेजों के बीच हुआ था प्लासी नामक स्थान पर युद्ध। पहले ज़माने में युद्ध जो होते थे किसी मैदान में होते थे बच्चों, हाथी घोड़े इनके साथ सैनिकों के साथ लड़े जाते थे, ठीक है। और इसमें रॉबर्ट क्लाइव की जीत से कंपनी के भारत में पांव जम गए। यही वह युद्ध है बच्चों जिसने अंग्रेजों के पांव भारत में हमेशा के लिए जमा दिए। अर्थात प्लासी के युद्ध में जब सिराजुद्दौला हारा, मीर जाफर ने धोखा दिया उसके जो सेनापति था, इसलिए रॉबर्ट क्लाइव जीत गया और कंपनी जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी हमेशा के लिए भारत में जम गई। हैदर अली कहाँ का शासक था? हैदर अली जो था बच्चों दक्षिण भारत में मैसूर राज्य का शासक था और इसका पुत्र था टीपू सुल्तान, और जिसको शेर ए मैसूर कहा जाता था। शेर ए मैसूर किसे कहा जाता था? टीपू सुल्तान को, जो हैदर अली का पुत्र था। ये दोनों मैसूर के शासक थे बच्चों दक्षिण भारत में, और बहुत वीर थे जिन्होंने बहुत लंबे समय तक अंग्रेजों का विरोध किया। रानी चेन्नम्मा कौन थी? देखो रानी चेन्नम्मा कित्तूर की रानी थी बच्चों। कित्तूर एक राज्य था, वहाँ की रानी जो थी बहुत बहादुर थी ये भी, इन्होंने भी अंग्रेजों के साथ बहुत संघर्ष किया, इसलिए ये प्रसिद्ध हैं। लॉर्ड डलहौजी ने साम्राज्य के विस्तार के लिए कौन सी नीति अपनाई? जो नीति अपनाई उसका नाम था विलय नीति। अब ये विलय नीति क्या है देखो, यदि किसी शासक की मृत्यु हो जाए और उसका कोई पुत्र न हो, जबकि राजा की मृत्यु हो जाती है तो उसका पुत्र शासन करता है ना, राजा बनता है ना, लेकिन अगर राजा का पुत्र न हो तो उसके राज्य को ये लोग क्या करते थे, अंग्रेजी राज्य में मिला दिया जाता था। विलय नीति ये थी बच्चों, ठीक है।
और विलय नीति के अंतर्गत कौन कौन सी रियासतें अंग्रेजी साम्राज्य में गई थी? जैसे सतारा था, संबलपुर था, उदयपुर था, नागपुर था, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई। इनके अगर संतान नहीं थी तो इनके राज्यों को विलय नीति के तहत अंग्रेजों ने अपने राज्य में मिला लिया था, जिससे कि उनका राज्य बढ़ते जा रहा था। दीवानी मिलने से ईस्ट इंडिया कंपनी को किस तरह फायदा हुआ? दीवानी मिलने से कंपनी को बंगाल का वो शासन मिल गया। कंपनी की धन की कमी की समस्या हल हो गई। कंपनी के पास अब धन की कोई समस्या नहीं रही, क्योंकि बंगाल से अब वो लोग कर लेने लगे। भारत से होने वाले भारत से होने वाले लाभ से कंपनी अब अपने खर्चे चला सकती थी। ठीक है, ईस्ट इंडिया कंपनी टीपू सुल्तान को खतरा क्यों मानती थी? अब सबसे बड़ा अभी मैंने बोला था ना, हैदर अली और टीपू सुल्तान जो मैसूर के राज्य राजा थे, ये बहुत शक्तिशाली थे, तो ईस्ट इंडिया कंपनी इनको बहुत बड़ा खतरा मानती थी। क्यों मानती थी? देखो, क्योंकि टीपू सुल्तान जो था के नेतृत्व में मैसूर बहुत सशक्त हो चुका था, बहुत ताकतवर बन चुका था और टीपू सुल्तान ने अपनी रियासत के बंदरगाहों से चंदन तथा काली मिर्च के व्यापार पर रोक लगा दी थी। चंदन और काली मिर्च को नहीं जाने दे रहा था टीपू सुल्तान। और टीपू ने स्थानीय व्यापारियों को भी कंपनी से व्यापार करने से रोक दिया था। कंपनी के साथ व्यापार जो वहाँ के स्थानीय व्यापारी थे उनको भी नहीं करने दिया जाता था, इसलिए ईस्ट इंडिया कंपनी टीपू सुल्तान को बहुत बड़ा खतरा मानती थी। सब्सिडियरी अलायंस, सहायक संधि की व्यवस्था की व्याख्या करें। ये सहायक संधि क्या थी? देखो, लॉर्ड वेलेजली द्वारा कंपनी व नवाबों के बीच एक सहायक संधि की गई, जिसके तहत नवाबों के आंतरिक व बाह्य सुरक्षा की जिम्मेदारी कंपनी की होती थी। बदले में राज्य को कंपनी को की सेना रखनी पड़ती थी और उसका व्यय वहन करना पड़ता था। किस किस के बीच हुई थी ये सहायक संधि? देखो, जो नवाब थे ना भारत के, उनके और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच। ठीक है, इसमें क्या होता था कि अंग्रेजों की जो सेना होती थी उसकी जिम्मेदारी नवाबों को लेनी पड़ती थी, उसको रखना अपने यहाँ, उसका खर्चा उठाना, उसका व्यय वहन करना नवाब करते थे। और बदले में नवाबों की आंतरिक और बाह्य दुश्मनों से, अगल बगल के राजाओं से और बाहरी से अगर कोई युद्ध करेगा तो उस वक्त भी ये कंपनी उनकी मदद करेगी। ये ऐसी ये सहायक संधि थी जिसमें नवाबों ने उनकी सेना पालनी थी और वो नवाबों की मदद करते थे। कंपनी का शासन भारतीय राजाओं के शासन से किस तरह अलग था? कंपनी ने फौजदारी व दीवानी स्थापित की थी तथा कलकत्ता में इनमें सर्वोच्च अदालत की स्थापना की थी। अंग्रेजों ने राजस्व व्यवस्था और पुलिस प्रशासन में भी अनेक सुधार किए थे। कंपनी की सेना की संरचना में आए बदलाव। क्या कंपनी की सेना में क्या बदलाव आए? पहला बदलाव तो था कंपनी ने यूरोपीय सैनिकों की संख्या अठारह सौ अट्ठावन के बाद बढ़ा दी थी। ठीक है, और सेना में जाति, धर्म, क्षेत्र के आधार पर भेदभाव किया जाने लगा कि ये इस जाति का है, ये इस धर्म का है, इसके अनुसार भेदभाव होने लगा। सेना के महत्वपूर्ण पद व अंग जैसे तोपखाना, टैंक और बख्तर बंद टुकड़ियाँ केवल यूरोपीय सेना के हाथ में रखी गई थी। जो महत्वपूर्ण पद होते थे, निर्णय लेने वाले और जो तोपखाने थे, टैंक थे, उनमें हमेशा यूरोपीय सैनिकों को रखा जाता था और बाकी जगह भारतीय सैनिकों को रखा जाता था। ठीक है।